हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूरेंट्स, आज हम सेकिंड चैप्टर, हाफ चैप्टर कल के था, आगे स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट है प्रानायाम शुट बी डन ओन एंपटिस्टोमच, परफेबली इन दी मॉर्निंग, यू कैन आल्सो दू इट इन दी इवनिंग, बट दे शुट बी ए गैप और फोर हावर्स आफ्टर दी लास्ट मिल, प्रानायाम खाली पेट करना चाहिए, और सुबह के समय करना चाहिए, आप इसे शाम को भी कर सकते हैं, लेकिन खाने के चार घंटे का गैप होना चाहिए, शीवम और नितिन की उसकता और बढ़ गी, उन्होंने योगा टीचर से उन्मतिली और ग्रूप जोइन कर लिया, योगा टीचर ने प्रानायाम के स्टेप बताना स्टार्ट किया, फर्स्ट स्टेप है, सिट क्लैमली ओने मैट एंड क्लोज यूर आइज, आसन परशान्ती से बैठें और आंखों को बंद करें, सेक्ड स्टेप है, पुट लेट एंकल ओन दी राइट थाई, उल्टे बाई तरफ बाई टकने को दाहनी जाँग पर रखें, स्टेप 3, अब सीधे टकने को उल्टे जाँग पर रखें, इस आसन को पदमासन कहते हैं, शुरू में इस आसन पर बैठने पर तकलीफ हो सकती है चिंता मत करो थोड़े अभ्यास के बाद आप सीख जाओगे Step 4 है Press your right nostril with your right hand thumb and breath in slowly from the left nostril Do this till your lungs are full अपने सीधे नथनों को सीधे हाथ के अंगूठे से दबाएं और दीरे दीरे उल्टे नथने को सांस ले जब तक करें जब तक आपके फेफडे फूल ना जाएं This pressure of breathing in is called for rock सांस लेने की इस क्रिया को पूरक कहते हैं 5. Hold your breath for 5 to 10 seconds or only as long as you comfortable can This pressure of holding breath is called कुंबक 5-10 मिन तक सांस रोके या फिर जब तक आप सांस रोक सकते हैं सांस रुकने की क्रिया को कुंबक कहलाती है 6. Now release the thump and close the left nostril with your ring finger Then breath out slowly through your right nostril This process of breathing out is called rechak अब अंगुठा हटाएं और अपने ring finger को अपने उल्टे नथने को बंद करें अपने सीधे नथने से सांस छोड़ें सांस बाहर निकालने की क्रिया को रेचक कहलाती है Step 7. Now breath in from the right nostril सीधे नथने से सांस ले Step 8. Hold your breath again अपनी सांस फिर से रोकें Step 9. Now press the right nostril with thumb and breath out from left nostril अब सीधे नाग नथने को अंगुठे से दबाएं और उल्टे नथने से निकाले Step 10. You may start with 5 rounds and increase in up to 5 to 20 rounds आप 5 rounds से शुरू कर सकते हैं और 15 से 20 rounds तक बढ़ा सकते हैं Okay students, यह chapter complete होता है यहीं पर कल इसकी book activity करेंगे